में हमारे साथ हैं बीजेपी के राजिस्वा सांसत शरी विजयापाल तोमर जी बल्लवगड में एक सरफ रेने एक बच्ची है उसको गोली मार दी मीडिया ने मीडिया बड़ा इस चीज की चर्चा हुई महापंचायदी भी हो रही है बल्लवगड में मीडिया ने जब इस चीज को खंगाला तो दो साल पहले भी उस लड़के ने उस लड़की को किटनाइप कर लिया था उसका राजनीतिक परिवार है राजनीतिक रुखरा है उसका कॉंग्रेस से जुड़ा वरहा है राजनीतिक रुखर्व के कारand सारा मामला रड़ा रफा दफा कर दिये गए आब दो साल बाल लड़के को गोली मार दी गई मामला ये भी सामने आ रहा है उनकी परिवार की तरफ से आरोप लगाए गए कि हमारी बेटी को फोन वोन भी किये गए थे कि आप धरम मदलो आपकी आपकी शादी कैसे होगी अब आपका नाम बदनाम हो चुका है आप धरम मदलो इससे शादी कर लो जब उस लड़की ने सादी करने से मना कर दिया तो उसको गोली मार दी गई कि इस तरीके से देखते हैं इस गड़ना हुआ देखे ये अकेले बल्लाव गड़की गड़ना ही नहीं है इस तरह के दरदनों के सामने आगए लफ जिहाद के नाम पर जिस तरह का ये कुछ करत किये जा रही है कोई नाम बदल लेगा अपना नाम बदल करके और दूसरे धरम की लड़के को बेहन कारने फसलाने का काम करते हैं और बिना इक्षा के बहुत ऐसी हैं जो एक धरम की दूसरे धरम में शादी है लेकिन यदि लड़के लड़की की सहमती है तो ठीक है लेकिन जिस तरह से लड़की की च्छाओं के वरुद्ध ये करत किया गया है इसमें मैं तो यही चाहता हूँ कि सरकार ने जाँच बेठाई है S.I.T. उसका जाँच कर रही है सक्त कानून बनाए उत्तर प्देश की सरकार ने कहा है हर्याने की सरकार ने भी कहा है लवज जिहाद के खिलाप सक्त कानून बनाएए गा और जब पहले लड़की का परन हुआ था जो भी उसमें सम्मेली थे, जिन लोगों ने दवाव देकर वो फैसला करया, वो सब भी अब्युक्त पढ़ने चाहिए है, 120 BK, सब जेल जाने चाहिए है, ऐसे केस में फास्ट टेक कोर्ट में सुनवाई हो, तुरंट फासी दी जाने चाहिए, और इसका कोई रास्ता ही नही होगा, इससे घटिया काम, निंदनिया कारी है, हो ने सकता, जो इस लड़की के साथ हुआ है, सर, एक सवाल हो रहा है, कि हातरस में अभी कुछ दिन पहले घटना हुई थी, वहाई के लड़की को मार दिया गया था, आरोपी सारे जेल में, CBI जान्स कर रही है, विपक्ष क कि वहाँ जाने की होड लग गई थी, कि पहले कौन जाए वहाँ पर, आम आदू पार्टी से लेकर, राउल गांदी, प्रियंका गांदी हो, या टीमसी के जो तमाम सांसद है, सब की एक तरीके से लाइन लग गई थी, वहाँ पर होड सी मचीदी कि पहले सबसे पहले कौन बगल में दिल्ली के बल्लव गड़ है, अभी तक कोई भी विपक्ष का बड़ा नेता, उस लड़की के घर नहीं गया, उसके परिवार के साथ नहीं गया देखिए, यह जो टुकड़े टुकड़े गैंग है, जिन्होंने सिये के नाम पैदेश में एक बहुत बड़ा आंदुन खड़ा करने का काम किया था, वो जहां भी जो लंबे टाइम से चली आ रही है, तुष्टी करन की राजिती, वो उसमें हर काम में राजिती देखते ह हैं, और उनको केवल हातरस की घटना दिखाए दी, राजितान की घटना दिखाए नहीं दी, उनको बल्रामपर गॉंड़ा में, क्योंकि वहां पर मुस्लिम लड़का था और हिंदू लड़की थी, वहां कोई नहीं गया, यहां नहीं है क्योंकि तौफीक नगोली मारी, त हम इसको सीबी आई को भेज़ देने की बात करते हैं, सीबी आई भी सुप्रिम कोट की निगरानी में करें, यह सुप्रिम कोट में कहा है, तो ताकि वहां पर बाकाइदा, क्योंकि मामला जाच में हैं, इसलिए मैं बहुत जादे हैं नहीं कहता, लेकि इतना कहना चाहता कि जो चीज ओपिन होच की, तीन तीन बार मेडिकल सेटिफ रिपोर्ट आई है, कहीं रेप की घटना ही नहीं हुई, उस पर इन लोगों ने, कि उनके घर पर जाकर की, बहर से पैसा आ रहा है, पी एफ आई का, और उसके दोरा वो सब पंडिंग करके, और गुमरा करके, ब करते हैं, तुष्टी करने की राज़ती करनी है, एक वर्ग विसेस की वोट को खुश करने के लिए काम करते हैं, यह न्याय की, या महिलाओं की, रक्षा की बात कभी सोची नहीं रहे, कि मोदी जी कहते हैं, सब का सास, सब का सब को जाय मिलना चाहिए, क्यों नहीं राजस् राष्टी ये अद्धक्त रहे हैं, माने राहुल गांदी जी, प्रियंका जी, वो क्यों नहीं जाते हैं वहाँ, क्यों? क्योंकि तौफीक नाम जुड़ा हुआ है, कांग्रेस से जुड़ा हुआ है, उनको इस बात के लिए, मैं तो कहता हूँ, इस से बड़ी सर्म की बात क् इस लड़के का ग्रांट फादर कांग्रेस का विदायक था नेता था, सांसद रहा है, इसका चाचा MLA है, तो ये क्यों इसलिए नहीं जा रहे? कांग्रेस वाले कुछ भी करें, इसके लिए चूट है, और सब पाइटी वहाँ गोल बंद होके जाएंगी, हातरस यहां कोई नहीं आएगी, तो ये तुच्छ राज देती का सबस्ट बड़ा हुदा रहा है, सर लव जिहाद का जो मुद्दा है, समय समय पर उठता रहता है, अभी हर्याणा में एक और मामला कुछ लव जिहाद से जुड़ा हुआ था, नाम कुछ अलग था लड़के का, लड़की को भगा के ले गया, और उसका खून कर दिया, अभी मीडिया में चल भी रहा है, समय समय पर ये लव जिहाद का मुद्दा देश के अंदर उठता रहता है, क्या कड़े कानून उठाये जाएं, क्या कड़े कानून बनाये जाएं, इसको रोकने के लिए, आप कैस सुचते हैं? अभी उत्तर प्रदेस हरिया ने सरकार ने कहा है, इसमें कानून बनाने के लिए, और कानून तो देखे, आज भी कानून में कहीं कोई वो नहीं है, लेकिन फास्ट टेक कोर्ट में ऐसे मामलों की तुरित निश्णारन हो, एक महने के अंदर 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 सुहाई ने सुन